बदलते भारत के साथ लोगों के खानपान की आलते भी बदल गई हैं ब्रिटन में किये गए एक सर्वे के मुताबिक तो आने वाले कुछ बरसों में घर से किचन गायब हो जाएगा क्योंकि घर में ना किसी को खाना बनाने का शौक होगा और ना ही वक्त वैसे आचकल की भाग दोड़ भरी जिंदगी में भी लोगों के पास घर में खाना बनाने का समय है ही नहीं यही वज़ा है कि लोग महीने में साथ दिन बाहर खाना खाते ही हैं या घर बैठे मोबाइल पर अपनी पसंद का खाना ओर्डर करते हैं खर्च करने लाइक पैसा होने के वज़ह से ग्राहक महीने में और सितन पच्छिस सो रुपए बाहर के खाने पे खर्च करते हैं इसके लिए महीने में साथ बार रेस्टरॉन या कैफे जाते हैं ये खुलासा हुआ है National Restaurant Association of India यानी NRAI के 24 शहरों में किये गए सर्वे में इसके मताबिक भारतियों के खान पान का बदला हुआ अंदाज सामने आया है सर्वे में दावा किया गया है कि 3 फीजदी भारतिये रोज बाहर का खाना खाते हैं जबकि 44% महीने में 2-3 बार बाहर जाते हैं वह 27 फीजदी लोग ऐसे भी हैं जो हर हफ्ते बाहर का खाना खाते हैं इस मामले में 37 फीजदी महिलाएं और 63% पुरुष होते हैं अब आजकल के युवाओं को बाहर का खाना क्यों पसंद है ये उनसे ही जान लेते हैं आजकल का लाइफस्टाइल इतना कॉंप्लिकेटेड हो गया है कि अभी लोगों के पास टाइम नहीं है घर पे खाना बनाने का ट्रेडिशनल फूड जो पहले मिला करता था वो आजकल इजिली अवैलिबल नहीं होता है घर पे काफी ठक जाते हैं जाने के बाद तो हमें बाहर से सब कुछ ओर्डर करना पड़ता है जो भी स्विगी या जोमैटो रहता है तो अभी यही ट्रेडिशन हो गया है मार्केट में जब से स्विगी और जोमैटो जैसी फूर्ड डिलिवरी कंपनियों ने दस्तक दी है तब से बाहर का खाना खाने के लिए अब घर से बाहर जाने की भी ज़रूरत खत्म हो गई है फूर्ड डिलिवरी करने वाली कंपनी जोमैटो का दावा है कि उन्हें हर महीने दो करोड दस लाक ओर्डर मिलते हैं मईस्वगी को हर महिने दो करोड ओर्डर मिल रहे हैं। हर ओर्डर औसतन तीन सो रुपए का होता है। ये तो रही बात कि लोग खाने कहां जाते हैं या खाना घर पर ही ओर्डर करते हैं। अब आपको बताते हैं भारती लोगों को खाने में ज्यादा क्या पसंद है शाकाहरी या मांसाहरी खाना। NRAI के सर्वे में सामने आया है कि उत्तर और मद्ध भारत के 83 फीजदी लोग शाकाहरी खाना ओर्डर करते हैं। पश्चमी भारत के 71 फीजदी लोग शाकाहरी खाना पसंद करते हैं। जबकि पूरी भारत में 57 फीजदी लोगों को 99 खाना पसंद है। दक्षन भारत के 70 फीजदी लोग 99 ओर्डर करते हैं। यानि देश के अलग-अलग हिस्सों में रहने वाले लोगों के खान-पान की आरतें भी एक दूसरे से काफी जुदा हैं। ज़्यदा प्रेफर करते हैं खाना ओर्डर करना। बृतिन का भी एक सर्वे है कि अभी जो हम लोग है कॉमन पीपल वो ज़्यदा खाना प्रेफर करते हैं। देश में खाने के शोकीनों के संख्या में तेजी से बढ़ोतरी हुई है। इसका फाइदा देश की फूड सर्वेस इंडस्ट्री को मिल रहा है। मुंबई का फूड सर्वेस बाजार 41,000 करोड रुपे का है। दुली का फूड सर्वेस बाजार 31,132 करोड रुपे का है। यह आकड़े बताने के लिए काफी है कि भारत का फूर्ट सर्विस बाजार तेजी से विकास कर रहा है और अभी इस सेक्टर में ग्रोथ की भरपूर संभावनाई है